किसी शहर में तीन बुजुर्ग महिलाएं रहती थीं जिनकी उम्र नब्बे, पचासी और पचहत्तर साल की थी। एक दिन उनमें आपस में एक बहस छिड़ गई कि हम में से किसने अपने जमाने में बहुत अधिक ठंड को झेला है। तो जो पचहत्तर साल की महिला थी वो कहने लगी कि अरे भाई, ठंड तो हमारे जमाने में पड़ती थी, ये तीन तीन रजाइयों के भीतर भी हमें ठंड लगा करती थी। दूसरी बुजुर्ग महिला जो कि पचासी साल की थी उसने कहा, अरे ये ठंड तो कुछ भी नहीं है, ठंड तो हमारे जमाने में पड़ती थी। उस समय नल में चलता हुआ पानी बर्फ बन जाता था और नल के पाइप जो है वो फट जाया करते थे। तीसरी बुजुर्ग महिला जो नब्बे साल की थी वो इन दोनों की बातों को सुन रही थी चुपचाप। अचानक उठ खड़ी हुई और उसने कहा कि तुम लोगों ने तो अपने जमाने में कुछ भी ठंड नहीं देखी है जो मैंने देखी अपने जमाने में, और उसे आज भी मैं याद करती हूँ तो मेरा मन सिहर जाता है। इतनी ठंड पड़ी थी। मालूम है कितनी पड़ी थी? हमारे जमाने में इतनी ठंड पड़ी थी कि यदि आप सांस लेके छोड़ते थे तो वो सांस आगे चल के बर्फ का गोला बन जाती थी, जैसे कि सिगरेट के धुएं के छल्ले बनते हैं। मुझे तो आज भी वो सोच सोच कर बहुत सिहर जाती हूँ मैं कि हमने क्या क्या ठंड झेला था। ये एग्जाम्पल देने का सिर्फ ये पर्पज है, और ये एग्जाम्पल ये बताता है कि ठंड की तीव्रता कैसी थी। जो पचहत्तर साल की उम्र की थी उसने एक तीव्रता को झेला था, उससे ज्यादा ठंड जो पचासी साल की थी उसको झेला उसने, और जो नब्बे साल की थी उसने शायद बहुत ज्यादा तीव्रता वाला ठंड झेला था। ठीक इसी तरह यदि आप लोहार को देखें तो वो छेनी कैसे बनाता है। आपने देखा होगा कि वो छेनी को पहले लाल सुर्ख गर्म कर लेता है और उसकी धार को बनाने के लिए गर्म लाल सुर्ख गर्म मार पे हथौड़े मार मार के उसकी धार को पेना करता है, उसको शार्प करता है, और उसके बाद उसी लाल अवस्था में जबकि उसका टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है वो उसको पानी में डुबो देता है। जैसे ही वो पानी में डुबो देता है तो आपने सुना होगा कि एक छन्न सी आवाज आती है, छिन करके आवाज आती है। ऐसे ही आपने रसोई घर में भी देखा होगा, रसोई घर में भी खाना बनाते वक्त छुन छुन की आवाजें बहुत आया करती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो छुन छुन की आवाज है बेसिकली इसी से अंग्रेजी का जो क्वेंच शब्द आया है इसी से परिभाषित किया गया होगा।
कि जब आप किसी चीज़ को क्वेंच करते हैं, मतलब बहुत तेज गति से ठंडा करते हैं, तो उसे हम क्वेंच कहते हैं, और जो ठंडा करने की विधि होती है उसे हम Quenching कहते हैं। Heat treatment of steel part eight के इस चैप्टर में मैं इसी Quenching शब्द के ऊपर ही आगे का मैंने चैप्टर बनाया है, और ये एक Heat Treatment का बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। इससे पहले यदि आप लोगों ने part 5 नहीं देखा है तो उसे अवश्य देख लीजिए, जिसमें कि हार्डनिंग एंड टेम्परिंग के ऊपर मैंने बात की है। वहाँ भी मैंने Quenching का इस्तेमाल किया और काफ़ी डिटेल में है वो, और उसमें जो कुछ बातें जो मैं नहीं बता पाया था वो इस पर्टिकुलर part में मैं बताने जा रहा हूँ Quenching के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये प्रोग्राम पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, Heat Treatment of Steel part 8 के इस प्रोग्राम में मैं Jagdish Chaubey आप सबका अपने चैनल Jagdish Chaubey पे स्वागत करता हूँ। जैसा कि इस वीडियो के इंट्रो में मैंने बताया, part 8 बेसिकली Quenching के ऊपर आधारित है। Quenching जो कि Heat Treatment का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या इस part 8 में है। देखिए क्या कंटेंट है। पहले तो फ्लैशबैक में दिखा रहा हूँ। Part 1 टू 5 जो पहली सीरीज मेरी गई थी उसमें part 1 टू 5 मैंने आपको प्रेजेंटेशन दी थी, खास करके Heat Treatment क्या होता है, क्यों करते हैं, उसके एडवांटेज क्या है, उसके अलावा अलग-अलग processes, annealing, normalising, hardening, tempering के बारे में मैंने बताया था। फिर बहुत सारे इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं, खास करके iron iron carbide diagram, T T T curves, N C C T curves, इनके बारे में बताया था। और माइक्रोस्ट्रक्चर जो विभिन्न Heat Treatment प्रोसेसेस में मिलते हैं हमें, उसके बारे में मैंने आपको बताया था। Part 6 जो दूसरे सीरीज का पार्ट है उसमें मैंने hardenability, factors affecting hardenability, application, advantage and disadvantage, ये सारी बातें मैंने आपको part 6 में बताई थी। और इससे पिछला पार्ट जो था वो type of alloying elements in steel, क्या क्या होते हैं एलॉइंग एलिमेंट्स, उनका इफेक्ट क्या होता है स्टील की प्रॉपर्टीज पे, ये सारी चीज़ें मैंने आपको काफ़ी डिटेल में बताई थी। Part 8 ये बेसिकली इसमें मैं कवर करूंगा Quenching, purpose of Quenching, type of Quenching, effect of Quenching, defects in Quenching, precautions in Quenching. तो ये चीज़ें मैं सारी part 8 में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। Quenching, Heat Treatment processes basically क्या है? Annealing, normalizing, hardening and tempering. Annealing में हम स्लो कूलिंग करते हैं, नॉर्मलाइजिंग में फास्ट कूलिंग करते हैं, हार्डनिंग में हम Quenching करते हैं जिसको कि वेरी फास्ट कूलिंग कहते हैं, मोर देन क्रिटिकल रेट, और टेम्परिंग में अगेन हम स्लो कूलिंग करते हैं। तो यदि आप part 5 जाइए तो part 5 में हार्डनिंग और टेम्परिंग के ऊपर ही मैंने सारा कुछ डिस्कस किया हुआ और काफ़ी डिटेल में किया हुआ है। इस part को समझने के लिए आपको part 5 Heat Treatment का ज़रूर देखना पड़ेगा, तो इसे अवश्य देखिए। सो पर्पज़ ऑफ Quenching, हम Quenching क्यों करते हैं? तो Quenching करने का उद्देश्य एक ही है, to achieve uniform martensitic structure after quenching, suitable for tempering so as to get final desired properties. इसका मतलब ये हुआ कि हम यूनिफॉर्म मार्टेंसिटिक माइक्रोस्ट्रक्चर के लिए हम Quenching करते हैं। Quenching का जो पर्पज़ है वो ये है, इसीलिए क्योंकि यदि आप Quenching अच्छी कीजिएगा तो मार्टेंसाइट यूनिफॉर्म बनेगा, और इसके बाद जब आप टेम्परिंग कीजिएगा तो आपको जो आपको प्रॉपर्टीज चाहिए जिसके हिसाब से, एंड यूज़ के हिसाब से, वो आप हासिल कर सकते हैं। यदि आपकी Quenching अच्छी होगी, मार्टेंसाइट अच्छा बनेगा, यूनिफॉर्म बनेगा, तो टेम्परिंग के बाद भी आपको स्ट्रक्चर बहुत बढ़िया मिलेगा। So parameters which are involve in quenching, quenching में क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व हैं देखिए। Composition of steel, heat, heating temperature, quenching medium severity, quenching media temperature, और जो लास्ट में था वो था ट्रांसफ़र टाइम। ये सारी चीज़ें, कंपोजिशन ऑफ स्टील, जैसे हमने हाइपोटेक्टाइड, हाइपरयूटेक्टाइड के बारे में बताया था, हीटिंग temperature depending upon hypoeutectoid steel के केस में और हाइपोटेक्टाइड के केस में क्या क्या होते हैं, हीटिंग टेम्परेचर कहाँ तक आपको उसको हीट करना होता है। और उसके बाद Quenching मीडियम मैंने आपको बताए थे, जैसे कि ब्राइन, वाटर, ऑयल और नॉर्मल। तो ये जो चीज़ें हैं ये सारी अलग-अलग Quenching, अ, सीवियरिटी है, जिसमें कि ब्राइन का सबसे हाई सीवियरिटी ऑफ क्वेंच होता है। सीवियरिटी का मतलब होता है कि कितनी तीव्रता से वो ठंडा करता है, ये Quenching ऑयल की एक प्रॉपर्टी होती है। और तो इसमें जो सीवियरिटी के हिसाब से है वो है पहले ब्राइन, फिर वाटर, फिर ऑयल, देन उसके बाद नॉर्मल कूलिंग जैसे हम करते हैं। तो इसमें चूँकि हम नॉर्मल कूलिंग नहीं करते हैं इसीलिए हम इसको वर्ड Quenching यूज़ करते हैं। फिर Quenching मीडिया का टेम्परेचर, किस टेम्परेचर पे आप क्वेंच करते हैं, जो ऑयल का या लिक्विड का या वाटर का या ब्राइन का, उस समय क्या टेम्परेचर होता है, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रेट ऑफ कूलिंग जो है आपका हीटिंग टेम्परेचर और Quenching मीडिया के टेम्परेचर इसके ऊपर डिपेंड करता है। और उसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट था वो है ट्रांसफ़र टाइम। आप कितनी जल्दी हीटिंग टेम्परेचर से जहाँ पे आपने उसको होल्ड किया हुआ उससे हम ऑयल में कितनी जल्दी हम ट्रांसफ़र करते हैं। यदि हमने उसमें डिले कर दिया तो आपको फिर मार्टेंसाइट यूनिफॉर्म नहीं बनेगा। ये सारी चीज़ें मैंने विस्तार में part 5 में बताई हैं। Part 5 मैंने यहाँ दिखाया हुआ आपको, तो आप part 5 एक बार आपको देखना पड़ेगा इन चीज़ों को समझने के लिए, और part 5 देखिए। और ये सारी चीज़ें मैंने कवर की हैं काफ़ी डिटेल में, इसीलिए मैं इसको यहाँ पे रिपीट नहीं करूँगा।
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है Quenching को समझने का। Quenching जब हम करते हैं किसी भी मेटल का हीट करके, चाहे ऑयल में, चाहे ब्राइन में, चाहे वाटर में, कहीं भी करते हैं, तो उसके क्या-क्या स्टेज होते हैं, कूलिंग कैसे होती है। तो कूलिंग बेसिकली तीन स्टेज में होती है। देखिए, पहली जो स्टेज है वो है आपका वेपर ब्लैंकेट कूलिंग स्टेज। इस दौरान जब आप क्वेंच करते हैं तो शुरू शुरू में जो उसके मेटल के अराउंड जो भी आपका जॉब है, ये देखिए जॉब दिखा रहा है, और इसके चारों तरफ ये आप जो देख रहे हैं ये सारा एक कवरेज हो जाता है, वेपर्स का कवरेज हो जाता है, क्योंकि जब आप क्वेंच करते हैं तो उसमें से वेपर्स उठते हैं और वो सारे पहले शुरू शुरू में यहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं, कुछ सेकंड्स के लिए इकट्ठे होते हैं। तो इसमें क्या होता है, formation of quenchant vapour blanket around the job, then slow cooling due to blanket acting as a insulator, और cooling occurs by radiation only. क्या क्या इसकी खासियत है कि स्लो कूलिंग होता है, क्यों? यदि ये ब्लैंकेट बन जाता है चारों तरफ तो रेट ऑफ कूलिंग स्लो हो जाता है, बिकॉज ये जो ब्लैंकेट है ये इंसुलेटर का काम करता है, ये हीट को जल्दी पास होने नहीं देता। उसके अलावा कूलिंग जो है इसमें सिर्फ रेडिएशन के द्वारा होती है और कोई प्रोसेस नहीं है, ना तो कंडक्शन है ना कन्वेक्शन है, सिर्फ रेडिएशन के द्वारा। तो ये पहला स्टेज हो गया वेपर, वेपर फॉर्मेशन का। इसके बाद ये देखिए दूसरा स्टेज आता है जिसको हम बॉइलिंग स्टेज कहते हैं। इस स्टेज में कुछ सेकंड्स के बाद ये वेपर एनवेलप जो है वो कोलैप्स हो जाता है, ये टूट जाता है। टूटने से होता क्या है कि इस heat, high heat extraction rate achieve होता है। मतलब ये ऐसा स्टेज है जिसमें कि ये बॉइलिंग होने लगता है और बॉइलिंग होके वो हीट को जितनी जल्दी से जल्दी है वो निकालता है, एक्सट्रैक्ट करता है। तो boiling of quenchant on metal surface, ये पहला फिगर मेटल सरफेस के ऊपर है। और इसमें जो दूसरा है वो है कि एंटायर सरफेस, ये देखिए ये जो दिखा रहा है ये टोटल सरफेस पे है। यहाँ आपको थोड़ा गैप नज़र आ रहा है, यदि आप देखें कायदे से तो ये गैप नज़र आ रहा है ऊपर नीचे। यहाँ पे ये पूरा ही पूरा मेटल एकदम बॉइलिंग स्टेज पे आ गया है। और इसको ये स्टेज है जिस समय की हीट सबसे ज़्यादा एक्सट्रैक्ट होती है, निकलती है, कूलिंग सबसे ज़्यादा ठंडी होती है। इसके बाद जो लास्ट स्टेज है that is liquid cooling stage. इस समय जो लिक्विड है या क्वेंचेंट है वो ठंडा होता है। इसमें क्या होता है, it start when metal surface temperature is reduced below boiling point of the liquid. जो बॉइलिंग पॉइंट हो रहा होता है उससे जब मेटल का टेम्परेचर कम हो जाता है तो यहाँ से ये शुरू होता है। उसके बाद below this temperature boiling stops, cooling starts by conduction. And इसमें चूंकि ऑयल में होता है और इसमें चूँकि उसके छोटे छोटे पार्टिकल्स भी बनते हैं तो it is conduction as well as through convection. Convection और कंडक्शन आप जरूर जानते होंगे। Conduction body to body touch होता है और कन्वेक्शन जो है किसी मीडियम के थ्रू होता है, क्योंकि मीडियम इसमें ऑयल या वाटर या ब्राइन जो भी है वो रहता है इसमें। तो इसमें जो कूलिंग है इस समय ये कंडक्शन एंड कन्वेक्शन के थ्रू होती है। कूलिंग रेट डिपेंड्स ऑन, और ये जो कूलिंग रेट है ये विस्कोसिटी के ऊपर डिपेंड करती है। यदि cooling rate, cooling rate decreases with increasing viscosity, जब यदि आपकी ऑयल की विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा है तो कूलिंग रेट बहुत स्लो होगा। अब इस स्टेज में आप देखिए यहाँ पे आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, एकदम फ्लैट है, कहीं आपको मेटल पार्ट दिख नहीं रहा है क्योंकि सब जगह टेम्परेचर यूनिफॉर्म हो गया है, ये टोटल कूल हो गया है। तो ये एक Quenching का अलग-अलग स्टेज है जो मैं बताना चाह रहा था, जो कि मैंने हार्डनिंग टेम्परेचर में नहीं बताया था, इसीलिए मैं यहाँ इसको कवर कर रहा हूँ। और ये बेसिकली ये stages हैं Quenching के। अब Quenching के दौरान हमें क्या-क्या प्रिकॉशंस रखनी चाहिए। देखिए, हर तरह के आइटम हम क्वेंच करते हैं, प्लेन कार्बन स्टील हो गया, स्ट्रक्चरल स्टील हो गया, टूल स्टील हो गया, तरह तरह के आइटम हम यूज़ करते हैं। तो विभिन्न आइटमों में हम क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि components composed of heavy and thin section, ठीक है, must be immersed in quenching bath with their heavy parts first. जो पार्ट जो कि जिसमें कि मोटा सेक्शन भी है और पतला सेक्शन है, तो सबसे पहले हम उसके मोटे पार्ट को डुबोते हैं और उसके बाद हम उसके पतले पार्ट को डुबोते हैं। उसकी वजह क्या है, यदि आप ऐसा नहीं कीजिएगा तो बिकॉज ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इसमें वारपेज हो जाएगा और डिस्टॉर्शन हो जाती है। तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हमें सबसे पहले मोटा पोर्शन डुबोना होता है ताकि हीट निकल जाए, उसके बाद लास्ट में जो उसका पतला पोर्शन होता है वो क्वेंच हो। Long jobs such as bits, screws, taps, reamers and springs must be immersed vertically, otherwise they will wrap. ये देखिए, ये इस फोटोग्राफ में हमने यही दिखाया हुआ है कि अलग-अलग ये टूल्स स्टील्स वगैरह अलग-अलग टाइप के, ये रिंग है, ये आपका एक, एक अलग ये फॉर्मेशन है, ये देखिए ये स्प्रिंग है, ये बिट्स है, ये रिम्स है। तो ये हर तरह के टूल स्टील्स हैं, इनको जब भी डुबोना आपने क्वेंच करना हो तो ऐसे करना पड़ेगा वर्टिकल। यदि आप इसको हॉरिजॉन्टल करते हैं तो फिर इसमें वारपेज और डिस्टॉर्शन के चांसेस रहते हैं। तो ये प्रिकॉशन लेना बहुत ज़रूरी है, जब भी आप हीट ट्रीट करें, क्वेंच करें, इसका ध्यान रखें। Thin jobs like rings must be immersed with their axis vertical to the surface of the quenching medium. ये थिन जॉब्स यदि होते हैं तो उनको भी आपको ऐसे इस तरह से इसको क्वेंच करना है।
Precaution during quenching में फोर्थ है articles with concave surface should not be immersed in quenching bath with the surface downward, otherwise a vapor coating will form and prevent the hardening of the part of the surface of the particle article. तो ये कहने का ये मतलब है कि ये जो कॉन्केव टाइप के, जैसे मैं जिसकी इमेज थोड़ी सी कॉन्केव टाइप की हो, इस तरह की हो, तो इसको भी आपको उसका जो Quenching जब आप उसको डिप करते हैं उसमें, तो it should be perpendicular to the quenching medium. उसका जो एक्सिस है वो परपेंडिकुलर, जो Quenching मीडियम ये है और उसका एक्सिस है, तो इसको आपको ऐसे डुबोना पड़ेगा। उसके बाद फिफ्थ है to avoid development of cracks in small diameter hole, web wet asbestos to be use to seal the hole और स्पेशल फिक्चर। यदि आपके जॉब में कोई भी ऐसा है जिसमें कि कुछ छोटे छोटे होल्स हों, तो उन, यदि आप उनको सीधे कीजिएगा तो वहाँ से क्रैक इनिशिएट होने के चांसेस हो जाते हैं, इसीलिए उनको प्लग अप करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको वेट एस्बेस्टस की शीट लेनी पड़ेगी, उससे उसको प्लग कर दीजिए, और या दूसरा फिर आप उसके लिए कोई स्पेशल फिक्चर बनाइए और तब उसको क्वेंच कीजिए, अदरवाइज उसमें क्रैक होने के चांसेस हैं। तो ये कुछ एक प्रिकॉशंस हैं जो कि अलग अलग कंपोनेंट के हिसाब से, उनकी थिकनेस यूज़ के हिसाब से हम यूज़ करते हैं। ये सब हम क्यों यूज़ करते हैं बेसिकली आप देखिए तो ये Quenching डिफेक्ट को अवॉइड करने के लिए हम सारा कुछ किया जाता है। अब Quenching डिफेक्ट क्या क्या हो सकते हैं, देखिए पहला मैंने दिखाया इसमें ये ऑक्सीडेशन एंड डीकार्ब, ये ये भी डिपेंड करता है टेम्परेचर और फर्नेस एटमॉस्फेयर के ऊपर, ऑक्सीडेशन एंड डीकार्ब हो जाता है सरफेस के ऊपर। Quenching क्रैक्स, ये भी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि बिकॉज ऑफ मार्टेंसिटिक ट्रांसफॉर्मेशन, ये मैंने हार्डनिंग में बताया हुआ है। यदि आप इसको हार्डनिंग वाले चैप्टर को देखिएगा part 5 तो आपको क्लियर हो जाएगा Quenching क्रैक कहाँ कहाँ डेवलप होते हैं, किस केस में होते हैं। उसके बाद डिस्टॉर्शन एंड वार्पेज, ये भी मैंने बताया कि जैसे लॉन्ग जॉब होते हैं, थिक एंड थिन जॉब होते हैं, तो उनको यदि आप ढंग से क्वेंच नहीं कीजिएगा तो उसमें डिस्टॉर्शन और वार्पेज, वार्पेज मतलब ऐंठन आ जाती है, तो उसको ठीक करना पड़ता है। उसके अलावा कुछ हद तक डायमेंशनल वेरिएशंस भी होते हैं बिकॉज ऑफ वॉल्यूमेट्रिक चेंजेस आता है इसमें, और ये जो है थोड़ा सा डायमेंशन में फ़र्क पड़ जाता है, तो इसको भी देखना पड़ता है कि डायमेंशनली क्या चेंजेस आ रहे हैं। इसके अलावा mechanical properties not as per specs, कई बार ये होता है कि यदि हार्डनिंग की है उसके बाद आपको टेम्परिंग करना जरूरी है, लेकिन यदि आपकी हार्डनिंग या Quenching अच्छी नहीं हुई तो टेम्परिंग में वेरिएबल आ जाता है, कहीं पे आपका मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ठीक होगा, कहीं पे कम होगा। तो इस तरह से करके मैकेनिकल प्रॉपर्टीज स्पेसिफिक इंक्रीज का ऑप्शन नहीं होती हैं। और जो लास्ट मैंने दिखाया है ये सॉफ्ट स्पॉट्स, ये भी है, चाहे तो डिलेड क्वेंच हो जाए या आपका हीटिंग टेम्परेचर सही ना हो, ट्रांसफर टाइम कम हो जाए, तो अगेन कहीं कहीं पे आपको हार्डनेस कम मिलेगी, कहीं पे आपको ज़्यादा मिलेगी। तो ये सॉफ्ट स्पॉट्स भी होते हैं, इनको भी आपको अवॉइड करना होगा इनके रीजन्स वगैरह के बारे में।
ठीक है, तो ये सारा प्रोग्राम जो था बेसिकली Quenching के ऊपर ही मैंने डेडिकेट किया हुआ था कि Quenching क्या है, कैसे करते हैं, क्या precautions लेनी चाहिए और इनमें क्या-क्या डिफेक्ट आ सकते हैं। इसके बाद मैं एक और बनाऊंगा वीडियो जिसमें मैं कि चाहे वो नॉर्मलाइजिंग हो, एनिलिंग हो, हार्डनिंग हो, टेम्परिंग हो, Quenching हो, इनमें क्या-क्या डिफेक्ट आते हैं, उनके रीजंस क्या-क्या हैं और उसकी क्या रेमेडीज़ है। इसके ऊपर चूँकि एक अच्छा अपने सब्जेक्ट बन जाएगा तो मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, उसमें भी आप देख सकते हैं कि यदि ये चीज़ें आती हैं तो उनके रीजंस क्या हैं और उनको कैसे दूर किया जा सकता है। तो इस पर्टिकुलर सीरीज में मैंने आपको ये सारी Quenching के बारे में बताई, हार्डनेबिलिटी के बारे में बताया मैंने आपको और इफेक्ट ऑफ एलॉइंग एलिमेंट्स के बारे में बताया इस सीरीज में। और उम्मीद करता हूँ कि ये तीनों प्रोग्राम आपको अच्छे लगे होंगे। जैसा कि आपके रिस्पॉन्स से मिलता है, खास करके एलॉइंग एलिमेंट्स पे मुझे बहुत अच्छे रिस्पॉन्स मिले हैं और लोगों ने बहुत सराहा है उस प्रोग्राम को। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसको भी सराहिएगा और अपने कमेंट भेजिए, आप कुछ और जानना चाहते हैं इसके अलावा तो लिखिए। मैं आगे जब Heat Treatment की सीरीज़ फिर बनाऊंगा, थर्ड सीरीज़, तो उसमें मैं उन चीज़ों को इंक्लूड करूंगा। तो इस समय मैं ये प्रोग्राम यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये प्रोग्राम भी पिछले प्रोग्राम्स की तरह पसंद आएगा और आप इसकी भरपूर सराहना करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट देंगे और यदि आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करेंगे। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.